kaam ki baatein, ध्यान रखने योग्य बहुत kaam ki baatein अपना कीमती समय निकाल कर ज़रूर सुनें। एक, अगर आप रोज़ चार बूंद घी फेस पर लगा लेते हैं तो फिर आपके स्किन से जुड़ी परेशानियाँ दूर हो सकती हैं। इससे त्वचा चमकदार और बेदाग रहेगी। ये स्किन को जवान रखने का काम करती हैं। दो, नहाने के बाद काला नमक चाट लेने से बुढ़ापा नहीं आता। तीन, अगर मोटापे से परेशान हैं तो कद्दू का जूस पिएं, यह वजन कम करने में मदद करता है। चार, खाने में ज़्यादा घी का सेवन करने से गले में इन्फेक्शन हो सकता है। पाँच, बासी मुंह शहद का सेवन करने से याददाश्त तेज होती है। छः, रोज़ाना दूध का सेवन करने से चेहरे पर चमक आती है और हड्डियां भी मजबूत होती हैं। सात, खाना खाने के तुरंत बाद कभी नहीं सोना चाहिए, इससे खाना अच्छी तरह से हजम नहीं होता। आठ, बादाम को शहद के साथ खाने से याददाश्त बढ़ती है। नौ, दांतों पर नींबू का रस लगा लेने से दांत मजबूत और साफ होते हैं। दस, रात में जल्दी खाना खाने से आप बहुत सी बीमारियों से बच सकते हैं। ग्यारह, पैरों के तलवों में सरसों के तेल से मालिश करने से आंखों को गजब का फ़ायदा मिलता है, साथ ही दिन भर की थकावट भी दूर होती है। बारह, सुबह उठकर अपनी छत पर पक्षियों के लिए ताज़ा पानी रखने से घर में बरकत होती है। तेरह, घी में नमक मिलाकर मालिश करने से शरीर की खुश्की दूर होती है। चौदह, बार बार और लंबे समय तक धूप में रहने से त्वचा कैंसर का खतरा रहता है। लंबे समय तक धूप में रहने से बचें और जब आपको बाहर जाना हो तो सनस्क्रीन और लंबी बाजू वाले कपड़े अवश्य पहनें। पंद्रह, अगर आपको अक्सर बदलते मौसम में खांसी की समस्या होती है तो जब आपको लगे कि खांसी शुरू होने वाली है तो दो से तीन ग्राम हल्दी को एक चम्मच घी या शहद के साथ दिन में दो बार चाट लेने से खांसी रुक जाएगी। सोलह, यदि हम रात को चावल खाते हैं तो हमको नींद ना आने की समस्या हो सकती है। सतारह, जो औरतें रोटी बनाते समय पहली रोटी मोड़ कर रखती हैं तो इससे घर में बरकत होती है। अठारह, कमज़ोर हाजमे वाले लोगों के लिए केला बहुत नुकसानदायक होता है और शाम के समय केला खाना बलगम पैदा करता है। उन्नीस, चेहरे के दाग धब्बे दूर करने के लिए दही में टमाटर के रस को मिला लें, फिर दस मिनट के लिए चेहरे पर लगा लें और उसके बाद ठंडे पानी से चेहरा धो लें। रोज़ाना ऐसा करने से कुछ ही दिनों में आपको बहुत अच्छा रिजल्ट देखने को मिलेगा।
बीस, सुबह खाली पेट सौंफ का पानी पीने से वज़न कम होता है। आप 10 से 15 दिन में ही फ़र्क देख सकते हैं। इक्कीस, अगर प्रेगनेंसी के दौरान पेट पर दाग पड़ गए हैं तो पालक का रस निकालकर पेट पर मालिश करने से धीरे धीरे दाग खत्म हो जाते हैं। आशा करती हूँ दोस्तों, आपको आज की अपने जीवन से जुड़ी बेहतरीन जानकारियाँ अच्छी लगी होंगी। आपसे मेरी प्रार्थना है, मेरा मनोबल बढ़ाने के लिए चैनल को लाइक शेयर ज़रूर करें। अगर चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को Subscribe करना ना भूलें, जिससे जब भी मैं कोई वीडियो डालूं आपको उसकी नोटिफिकेशन सबसे पहले मिले। तो मिलते हैं दोस्तों एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए अपना ख्याल रखें। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।